विपक्षी दल की बैठक से पहले mamtabanerjee को हाईकोर्ट का बड़ा झटका मिला है। दूसरी तरफ nitish kumar के चहेते करीबी मंत्री के यहां ईडी और आईटी का छापा पड़ रहा है। तीसरी तरफ आम आदमी पार्टी सरकार घुसपैठिए की तरह nitish kumar के घर में पहुंच गए हैं। लेकिन यह जो गठबंधन है, क्या सही में इसकी गठ मजबूत है या फिर यह सिर्फ कहने के लिए गठबंधन है? विपक्षी दल की मुलाकात बाहर में कुछ और है। आम आदमी पार्टी सरकार की जो पोस्टर है, बयान है, वह यही बयां करती है कि यह सिर्फ एक ड्रामा है। कांग्रेस की क्या चापलूसी है, कांग्रेस किस हद तक गिर चुकी है, विपक्ष दल गठबंधन में कौन प्रधानमंत्री बनने की फिराक में है, तमाम मुद्दे पर बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में। सबसे पहले तो यह बता दूं कि mamtabanerjee पटना पहुंच चुकी हैं और कयास यह लगाए जा रहे हैं कि mamtabanerjee और कांग्रेस की सुलह लालू प्रसाद यादव करवाएंगे, क्योंकि mamtabanerjee चाहती हैं कि बंगाल में कांग्रेस इनके खिलाफ चुनाव नहीं लड़े। दूसरी तरफ यह है कि mamtabanerjee के करीबी रहे हैं लालू प्रसाद यादव, इसलिए विपक्षी दल की बैठक से एक दिन पहले ही mamtabanerjee पटना पहुंच चुकी हैं। वह मुलाकात भी कर रही हैं। वह अपने तबीयत से खुद ग्रसित है लालू प्रसाद यादव, लेकिन फिर भी mamtabanerjee को ऐसा लगता है कि लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के बाद कुछ काम बन सकता है। अपनी काम बनाने के चक्कर में अभी पश्चिम बंगाल में mamtabanerjee के ऊपर मुसीबतों का गाछ गिर चुका है। सीबीआई की जांच बैठ गई है, आदेश मिल चुका है। यह मामला बहुत पेचीदा है दोस्तों और बड़ा हो चुका है यह मामला। mamtabanerjee को कोलकाता हाईकोर्ट से करारा झटका मिला है। उच्च न्यायालय ने पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के नामांकन के दौरान दस्तावेजों में गड़बड़ी की सीबीआई जांच कराने का आदेश दिया है। यह बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamtabanerjee के लिए। हालांकि पंचायत चुनाव के नामांकन के दौरान बंगाल में जमकर हिंसा हुई, जिसमें बताई जा रही है कि लगभग सात लोगों की मौत हुई है। भाजपा और कांग्रेस ने जमकर मोर्चा खोला है। कांग्रेस ने पंचायत चुनाव में पश्चिम बंगाल में जो हिंसा हुई है उसका पूरी तरीके से टीएमसी का विरोध किया है, टीएमसी के खिलाफ प्रदर्शन किया है। तो mamtabanerjee भले यह चाहती हो कि कांग्रेस बंगाल में मेरा समर्थन करे या फिर मेरे खिलाफ चुनाव ना लड़े कांग्रेस बंगाल में, तो राजनीति ऐसे नहीं चलती है। mamtabanerjee जी, उनके चाहने से, mamtabanerjee के चाहने से कुछ नहीं होता राजनीति में। विपक्षी दल का जो दाव है वह बंगाल में पूरी तरीके से फेल हो रहा है। यहां पर यह भी बात निकल करके सामने आ रही है कि केंद्रीय बलों से बंगाल में शांति आ जाएगी, लेकिन mamtabanerjee के पास मुस्लिम वोटर्स की संख्या ज्यादा है।
इसलिए वह मुस्लिम समुदाय वोटर्स को खुश करने के लिए हिंदुत्व के विचारधारा वाले लोगों की जरूरतों को, उनके साथ हो रहे अत्याचारों को भी नजरअंदाज करती हैं। ये पूरा देश जानता है इस बात को। पटना में विपक्षी दलों की बैठक से पहले इसमें दरार दिखने लगे हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banerjee ने पटना आने से पहले साफ कर दिया है कि पश्चिम बंगाल में वाम दलों के साथ गठबंधन होने के चलते वह किसी भी सूरत में कांग्रेस से समझौता नहीं करेंगी। वहीं अरविंद केजरीवाल, अखिलेश यादव और एमके स्टालिन के सभी जो हैं, ये सारे लोग कांग्रेस को लेकर कई सवाल खड़े कर रहे हैं। nitish kumar की ओर से विपक्षी एकता की मजबूत दीवार खड़ी करने के लिए पटना में बुलाई गई बैठक से पहले कई नेताओं के बयान सवाल खड़े कर रहे हैं। दोस्तों, mamta banerjee, केजरीवाल, अखिलेश यादव जैसे नेता कांग्रेस के लिए शर्तें खड़ी करते दिख रहे हैं। अब बिहार में नीतीश और तेजस्वी के गठबंधन को झटका देते हुए कल ही जीतन राम मांझी ने अमित शाह से मिलकर एनडीए का हाथ पकड़ लिया है। इन जो मामला बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है ये nitish kumar जी के लिए। इस सब की वजह से बीजेपी अपनी राह में परेशानी पैदा होती नहीं मान रही है। केजरीवाल अध्यादेश के खिलाफ कई विपक्षी नेताओं से उनके यहां जाकर मिले भी हैं, लेकिन राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे ने करीब डेढ़ महीने बाद भी केजरीवाल को मिलने का समय नहीं दिया। लेकिन ये तो ठहरे बिलज निर्लज, फिर भी मुंह उठा के पहुंच गए कि कहीं यहां मिल जाए मदद। केजरीवाल ने मामले पर विपक्षी दलों को पत्र लिख पर, लिखकर भी पटना में रुख साफ करने की मांग की है, लेकिन केजरीवाल को कोई पूछता कहां है। केजरीवाल कितना बड़ा मतलबी इंसान है वो अब आपको पता चल जाएगा आगे। विपक्षी दलों की महाबैठक से पहले ही घमासान शुरू हो गया है। आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस को अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर अध्यादेश के मुद्दे पर कांग्रेस समर्थन नहीं देगी तो वो विपक्षी बैठक का बायकॉट करेंगे। इसी से सोच लीजिए कि केजरीवाल कितना नीच और कितना घटिया सोच का इंसान, कितना मतलबी और कितने स्वार्थी किस्म के इंसान है कि अगर कांग्रेस इनके बात को नहीं मानती है, अगर इनकी मदद नहीं करती है तो यह बायकॉट करेंगे कांग्रेस का। इस विपक्षी दल के बैठक का तो आपने सच्चाई देख लिया कि क्या है सच्चाई। तो यह खुले तौर पर एक धमकी है आम आदमी पार्टी का कि कांग्रेस को और nitish kumar को भी धमकी है ये खुले तौर पे। और यह आम आदमी पार्टी किसी के नहीं है, यह आपको आगे पता चल जाएगा कि यह एक तरफ दिखा रहे हैं कि हमारी बहुत अच्छी है विपक्षी दल की बैठक, लेकिन जो पोस्टर वार चल रहा है उसमें क्या यह लोग दिखा रहे हैं, आप देख करके शॉक्ड हो जाएंगे। विपक्षी दल मुलाकात से पहले ही ईडी और आईटी का छापा पड़ गया और नगर निगम में कैसे करोड़ों का खेल हुआ इससे nitish kumar और ज्यादा घिर चुके हैं, बिहार की जनता के निशाने पर आ चुके हैं। सुबह सुबह छह बजे ही सात गाड़ी से ईडी और आईटी की टीम nitish kumar के करीबी मंत्री के साले के घर पहुंची। एक्शन जोर शोर से हुआ। विजय चौधरी nitish kumar के काफी ज्यादा करीबी हैं और विजय चौधरी के साले अजय कुमार सिंह के घर पे बेगूसराय में सुबह छह बजे से ही ईडी और आईटी का छापा चल रहा है। भ्रष्टाचार की सीमा लांग चुके nitish kumar चारों तरफ से घिर चुके हैं। बिहार की जनता ने इनको पूरी तरीके से नकार दिया है। और इधर नगर निगम में बड़ा खेल हो चुका है दोस्तों, करोड़ों का झोल हो चुका है। मुजफ्फरपुर नगर निगम में नल जल योजना के नाम पर 42 करोड़ रुपए के भ्रष्टाचार का सनसनीखेज मामला सामने आया है। मेयर निर्मला देवी ने इस मामले में सीएम nitish kumar को पत्र लिखा है, जिसके बाद निगम में खलबली पूरी तरीके से मच गई है। सवाल बिहार सरकार के ऊपर उठ रही है। आप सारे विपक्षी दल को इकट्ठा करके अपनी सरकार बचाने में लगे हुए हैं और इधर कैसे करोड़ों करोड़ रुपए का घपलाबाजी चल रहा है, क्या इस पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? बीजेपी ने सारे विपक्षी को कैसे औकात दिखाई है और आम आदमी पार्टी की क्या औकात है, यह भी पता चल जाएगा दोस्तों। बिहार बीजेपी ने विपक्ष नेताओं को ठग्स ऑफ हिंदुस्तान कहा है। इसे लेकर पटना की सड़कों पर पोस्टर लगाए गए हैं। दरअसल कल यानी 23 जून को बीजेपी विरोधी पार्टियों के नेताओं का जुटान होने वाला है। विपक्षी एकता की बैठक के जरिए 2024 लोकसभा चुनाव के लिए रणनीति बनाई जाएगी। अब इधर देख लीजिए, इधर मीटिंग से पहले ही पटना में पोस्टर वार छिड़ चुका है। बिहार बीजेपी ने पटना की सड़कों पर विपक्षी एकता की बैठक में शामिल होने वाले नेताओं को लेकर तंज कसना शुरू कर दिया है, पोस्टर लगाने शुरू कर दिए हैं। इससे विपक्ष पूरी तरीके से बौखलाई हुई है। इनकम टैक्स गोलंबर और भाजपा कार्यालय के बाहर यह पोस्टर बुधवार देर रात लगाया गया है। पोस्टर के जरिए विपक्षी पार्टियों पर निशाना साधा गया है। इसके साथ ही लालू यादव और nitish kumar पर जोरदार तंज कसा गया है। एक पोस्टर में लिखा गया है कि हल्ला है हर ओर, बिहार में मिलेंगे सारे चोर। वहीं दूसरी पोस्टर में लिखा है कि लोकतंत्र के हत्यारे आज किस मुंह से जेपी की धरती पर आ रहे हैं, क्या देश में फिर से इमरजेंसी लगाना चाहते हैं। इसके अलावा सीएम nitish kumar का एक पुराना बयान भी इन कार्टूनों के जरिए पोस्टर पर लिखा गया है। कार्टून के जरिए लालू यादव के ऊपर उंगली दिखाते हुए सीएम nitish kumar कहते दिख रहे हैं कि मिट्टी में मिल जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन साथ नहीं जाएंगे। तब और अब लिखे पोस्टर के दूसरे हिस्से में लालू यादव nitish kumar से कहते हैं कि आजा मेरी गोदी में बैठ जा।
वहीं एक पोस्टर में विपक्षी नेताओं को ठग्स ऑफ हिंदुस्तान कहकर के भाजपा ने तंज कसते हुए विपक्षी के मुंह को बंद कर दिया है और विपक्षी एकता की बैठक को परिवारवाद और भ्रष्टाचार में डूबी पार्टियों का सम्मेलन बताया है। मीटिंग से पहले ही एक पोस्टर को लेकर के चर्चा काफी ज्यादा जोर शोर से हो रही है। दोस्तों, पटना में एक पोस्टर लगाया गया है जिसमें दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को सीएम nitish kumar से सतर्क रहने की सलाह दी गई है। साथ ही अरविंद केजरीवाल को पीएम कैंडिडेट बताया गया है। कौन कौन पीएम बनेगा, कहीं पीएम बनने के लिए झगड़ा ना हो जाए। केजरीवाल अलग पीएम बनना चाहते हैं, राहुल गांधी का सपना है पीएम बनना। nitish kumar के मन में लड्डू फूट रहा है कि कहीं कोई बुजुर्ग समझ करके मुझे पीएम का कैंडिडेट घोषित न कर दे। तो अब आम आदमी पार्टी सरकार की तरफ से एक पोस्टर लगाया गया है, इसमें सीएम nitish kumar को पीएम मोदी का खास बताया गया है। इसके साथ ही अरविंद केजरीवाल को पीएम कैंडिडेट बताते हुए nitish kumar से सतर्क रहने की सलाह भी दी गई है। पोस्टर को लगाने वाले विकास ज्योति से बात की गई तो उन्होंने खुद को आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता बताया। तो देख लीजिए कि किस तरह की दोहरा नीति, दोहरा चरित्र। एक तरफ nitish kumar के घर में घुसपैठिए बनकर के बैठे हुए हैं और इधर पोस्टर में क्या लिख रहे हैं जरा देखिए। ये आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता ने पोस्टर लगा करके कहा कि nitish kumar कभी भी पलट सकते हैं। विकास ज्योति का दावा है कि पोस्टर के जरिए nitish kumar के स्वभाव के बारे में बताया गया है। इसके साथ ही कार्यकर्ता ने यह भी बताया कि nitish kumar जैसे धोखा देते हैं और कभी भी पलट जाते हैं, उसे लेकर हमने अपने पार्टी के सर्वप्रथम माननीय अरविंद केजरीवाल को इनसे सतर्क रहें और पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पार्टी के लिए जो अपना खून पसीना बहाया है उससे यह पलीता ना लगा दे। इसको लेकर मैंने अपनी पार्टी के नेता को सतर्क किया है। कार्यकर्ता का यह भी कहना है कि अगले दो महीने में फिर से सीएम पलट जाएंगे। तो कैसे कह सकते हैं कि आम आदमी पार्टी सरकार की केजरीवाल के मन में विपक्षी दल मुलाकात और nitish kumar को लेकर के सकारात्मक सोच है।